सूर्य का गोचर व्रिष्चिक राशी में होगा जो मेश राशी के जातकों के जीवन में कई तरह के प्रभाव और बदलाव लाएगा ये गोचर मेश राशी शे आठवे भाव में होगा आठवा भाव जोतिश में गहनता रहश्य बदलाव और उनर जनम्ज जैसे विश्यों का प्रतिनिधित्व करता है इस गोचर का परभाव मेश राशी के जातकों के लिए मिस्ष्रित रहने वाला है जिसमें लाब और चुन आओ पड़ेगा इस गोचर के दोरान मेश राशी के जातकों को आर्थिक द्रिष्टी से कुछ अप्रत्याश्यक लाब मिल सकता है ये लाब बीमा पैत्रिक संपत्ती निवेश या किसी अन्य गुप्त स्रोत से आ सकता है जो लोग संपत्ती या निवेश से जुड़े कारि उन्हें इस समय में अच्छे परिणाम मिल सकते हैं हलांकि धन की सुरक्षा पर भी ध्यान देना आवश्यक होगा क्योंकि अचानक खर्चों का सामना करना पड़ सकता है इस समय में वित्य निर्ने लेते समय सतर्क रहे और धन का अनावश्यक खर्च करने से बचे क्योंकि सूर्य मेशराशी के जातकों के लिए अश्टम भाव में है तो आठवा भाव स्वास्त समस्याव और मानशिक तनाव का भी संकेत देता है मेशराशी के जातकों को इस दोरान स्वास्त समंदी समस्याव का सामना करना पड़ सकता है विशेश रूप से पाचन तंत् नर्वस सिष्टम से जुड़ी दिक्कते आ सकती हैं इस समय में नियमित स्वास्त जांच करवाना और संतुलित अहार लेना लाबकारी होगा मानशिक और सारेरिक तनाव से बचने के लिए ध्यान और योग का सहारा ले स्वास्त को लेकर किसी भी समस्या को नजर अंदाज ना करें क्योंकि छोटे मुद्दे भी गंभीर रूप ले सकते हैं इस गोचर के दौरान मेसराशी के जातकों के जीवन में कुछ गहन और रहश्यमई अनुभव हो सकते हैं व्यक्तिकत जीवन में आत्म विशलेशन और मानसी गहराई का अनभव होगा जो आपके भीतर के सच को उजागर कर सकता है। इस समय में आप अपने अंदर की कमजोरियों और ताकतों को पहचानने में शक्षम होंगे। परिवार के सदस्यों के साथ कुछ मतभेद उत्पन हो सकते हैं, खास कर पैत्रिक, संपत्ति या अन्य परिवारिक मुद्दों को लेकर विवाद हो सकता है। परिवार में किसी बड़े सदस्य की सेहत भी चिंता का कारण बन सकती है। इसलिए उनकी देख भाल पर ध्यान दें। इस गोचर के दारान आपके रिस्तों में गहराई आएगी। यदि आप अपने साथी के साथ अधिक समय बिताते हैं और उनके प्रती अपनी भावनाओं को समझते हैं तो रिस्ते में मजबूती आएगी। आत्म अवलोकन के कारण आप अपने साथी की भावनाओं को और अधिक गहराई से समझ पाएंगे। हलंकि इस समय में आपको रिस्तों में गलत फेमी और विवाद का सामना भी करना पड़ सकता है। अहंकार और आवेग में आकर कोई ऐसी बात ना कह दें जिस से रिष्टों में खटास आजए। संयम और ठैरे से काम लें और अपने साथी के प्रती समवेदन सील रहें। तूरी के अश्टम में गोचर का आपके कैरियर और कारे छेतर पर भी गहरा परवाव पड़ने वाला है। कारे छेतर में आपकी मेहनत और गहराई से काम करने की छमता को सराहा जाएगा। अगर आप किसी शोध, अनुसंधान या गहन अध्यन में लगे हैं तो ये समय आपके लिए अत्यंत लावकारी हो सकता है। इस दवरान आपकी मेहनत का फल आपको प्राप्त हो सकता है। कारे अस्थल पर कुछ दबाव भी महसूस होगा आपको। आप पर काम का बोज अधीक हो सकता है या आपको जिम्मेदारी ज्यादा दी जा सकती है। जिससे मानसिक तनाव बढ़ सकता है आपका। सहकर्मियों के साथ विवाद की स्थिति बन सकती है। इसलिए काम में शांत और धैरे पूर्वक रहें। कोई भी बड़ा निरने लेने से पहले अच्छी तरह विचार विमर्ष करे। मेस राशी के जातकों की गुप्त ज्यान, रष्य और आध्यात्मिक्ता के प्रती रुची बढ़ेगी। आप योग, ध्यान और अन्य अध्यात्मिक गतिविधियों में रुची ले सकते हैं। जिससे आपको मानसिक सान्ती मिलेगी ये समय आत्म खोज के लिए उपयोगत है इस समय को आत्म विशलेशन और गहरी अध्यात्मिक खोज के लिए उपयोग करें किसी गुरु या अनुभवी व्यक्ति की सलाह ले जो आपको सही दिशा में मार्ग दर्शन कर सकें सूरी का आत्मे भाव में गोचर होने से मेश राशी के जात्कों को अचानक बदलाव और घटनाओ का सामना करना पड़ सकता है जीवन में किसी बड़ी घटना या परिवर्तन का योग बन सकता है जो आपके जीवन की दिशा को बदल सकता है इन बदलावों के प्रति मानसिक गुरूप से तयार रहे और शकारात्मक द्रिश्टी कौन से परिस्तितियों को जाचे ये गोचर आपके लिए आध्यात्मिक उन्नती का होगा ध्यान और योग के माध्यम से आप अपने मानसिक तनाव को कम कर सकते हैं ये समय आत्मिक उन्नती और मानसिक सांती के लिए उपयोगत है मानसिक तनाव को दूर करने के लिए आप अकेला पन महसूस कर सकते हैं और अपने भीतर के भावों में उलज सकते हैं इसे एक आवसर के रूप में देखें और स्थवय को समझने का परयाश करें मेशाशी के जातकों के लिए ये गोचर मिस्रित परिणाम लेकर आया है वित्यलाब के साथ-साथ आर्थिक संकट की भी संभावना बनी रहेगी स्वास्त पर ध्यान देना आवश्यक है क्योंकि इस समय में स्वास्त समस्याओं का खतरा बढ़ सकता है पारिवारिक और व्यक्तिकत समंदों में गहराई और समझ बढ़ सकती है लेकिन रिस्तों में विवाद की इस्थिती भी उत्पन हो सकती है इस समय में आप आत्मविशलेशन और आत्मसुधार की और प्रेरित होंगे जो आपके मानसिक और अध्यात्मिक विकास में सहायक होगा जो सावधानी आपने बरत्नी है आर्थिक निरने सोच समझ कर ले और अनवश्यक खर्चों से बचे स्वास्त की देखबाल करे और नियमित योग ध्यान का सहारा ले रिस्तों में ध्यारे और समझ बनाये रखे खास कर परिवार के सदस्यों के साथ किसी भी अचानक बदलाओ का सामना सहस और ध्यारे के शाथ करे अध्यात्मिक्ता और गुप्त ग्यान में रुची बढ़ाए जिससे आत्मिक सांती और संतुलन प्राप्त हो सके तो ये था मेश राशी के जातकों के लिए सूरी के अस्टम भाव में गोचर का फल वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सेर और सबस्क्राइब भी जरूर कीजिए और जो मित्र जुड़े हुए हैं उन सबका धन्यवाद, खुश रहे, स्वस्त रहे